हेलो स्टूडेंट्स तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है। एक रिलेशन हमें आर डिफाइन है, जहाँ जहाँ पे सेट हमारे पास क्या है? वन टू थ्री है, ठीक है? और रिलेशन हमें इस तरीके से डिफाइन किया हुआ है। तो रिलेशन are के बारे में पूछा गया। सबसे पहले हम लोग रिलेशन are में जितने एलिमेंट्स हैं उसको हम लोग लिखने का ट्राई करते हैं, ठीक है? यहाँ पे जो ए आर बी हमें डिफाइन किया गया वो क्या है? A square minus B square का मॉड क्या होना चाहिए? Less than equal to five. और सेट ए में हमारे पास एलिमेंट क्या है? वन टू थ्री है, ठीक है? तो रिलेशन are की अगर आप बात करोगे तो रिलेशन are में देखो, अगर हम वन वन पुट करते हैं तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है? तो वन वन एलिमेंट हमारे पास होगा, टू टू एलिमेंट होगा और थ्री थ्री एलिमेंट हमारे पास होगा, ठीक है? साथ ही अगर आप वन टू एलिमेंट की बात करो तो वन टू एलिमेंट भी हमारे पास होगा, वन टू होगा तो टू वन एलिमेंट भी होगा, ठीक है? टू एंड थ्री की अगर हम लोग बात करें तो फोर माइनस नाइन फाइव दे देगा तो कॉमा थ्री भी हो सकता है एंड थ्री कॉमा टू भी हो सकता है, ठीक है। वन और थ्री की अगर हम बात करेंगे तो वन और थ्री में ये नहीं आएगा, ठीक है। तो ये कितना नाइन माइनस एट हो जाएगा तो वो उस कंडीशन में सेटिस्फाई। तो आर में हमारे पास ये सारे एलिमेंट होंगे, ठीक है। और यही सारे एलिमेंट देखो आपके पास इस वाले एलिमेंट में भी है, ठीक है। अगर आप इसी का इनवर्स कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, तो इनवर्स में ये सारे एलिमेंट तो चेंज नहीं होंगे, सेम ही रह जाएगा। वन टू का क्या बन जाएगा, टू वन, और टू वन का वन टू, ठीक है। सिमिलरली टू थ्री और थ्री टू का वन टू, तो यानी आर इनवर्स किसके इक्वल हो जाएगा, आर के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। डोमेन की अगर हम लोग बात करेंगे तो डोमेन ऑफ are में कौन कौन सा एलिमेंट आ जाएगा, तो डोमेन ऑफ are में देखो वन टू थ्री तीनों एलिमेंट, ठीक है। और अगर हम रेंज की बात करें तो रेंज ऑफ are में कौन कौन सा एलिमेंट आ रहा है, तो रेंज ऑफ are में हमारे पास वन टू थ्री तीनों एलिमेंट आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से हमारा कौन सा ऑप्शन आप मार्क कर सकते हो, यहाँ पे आप ए बी सी तीन ऑप्शन आप मार्क कर सकते हो, ठीक है।